जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है पहला शमूएल की पुस्तक, उसका दसवां अध्याय और उसका छठा और सातवां वचन। वचन कहता है, तब यहोवा का आत्मा तुझ पर प्रबलता से उतरेगा, जिससे तू भी उनके साथ नबूवत करने लगेगा और तू बदलकर और ही मनुष्य बन जाएगा। जब ये चिन्ह तुझे दिखाई दें तब तू अवसर के अनुकूल कार्य करना, क्योंकि परमेश्वर तेरे साथ है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरी उपस्थिति में सुख है परमेश्वर। धन्यवाद, तू बताता है परमेश्वर, अपने कार्यों को बताता है परमेश्वर और हमें जीना सिखाता है तेरे वचनों के द्वारा। दोस्तों, वचन क्या बताता है? वचन हमें यह बताता है कि जब परमेश्वर का आत्मा हम में उतरता है तो हम वो नहीं रहते जो पहले थे, हम बदल जाते हैं। हमारी सोचने की क्रिया बदल जाती है, हमारे देखने की दृष्टि बदल जाती है, हमारे सुनने के कान पूरी तरीके से पवित्रता के साथ रहते हैं। हालेलुया। तो दोस्तों, हम पूरी तरीके से बदल जाते हैं और परमेश्वर यही चाहता है कि जब उसका आत्मा हम में आता है तो हम उसके तरह अपने जीवन को बिताएं। हम कोई भी शरीर के अनुसार अपना कार्य ना करें, हम कोई भी ऐसा कार्य ना करें जिससे परमेश्वर का आत्मा शोकित हो। दोस्तों, आप सोचिए, आप कौन हैं? मैं एक आत्मा हूं और मेरे पास प्राण है और मैं शरीर में रहता हूं। हालेलुया। अब जब परमेश्वर का आत्मा हम में आता है तो ये शरीर किसका हुआ? परमेश्वर का। तो हमें इस शरीर को परमेश्वर के अनुसार बिताना है, परमेश्वर की इच्छा के अनुसार बिताना है, वचनों के अनुसार बिताना है। और वचन हमें कहाँ मिलते हैं? परमेश्वर के मुख से निकले हुए पवित्र शास्त्र में। इसलिए हमें अपने पूरे जीवन को, जबकि उसका आत्मा प्रबलता के साथ हम में है, जबकि उसका आत्मा सहायता के साथ हमारे हमारे अंदर है, ताकि वो हमारी सहायता करे, हमें संकट से बचाए, हमें बुद्धि दे, ज्ञान दे, समझ दे, पूरी तरीके से हमारी सहायता करने के लिए तैयार रहता है उसका आत्मा और हमेशा हमारे अंदर रहता है, तभी हम उसके मंदिर हैं। इसलिए Bible कहती है कि हमें उसकी अगुवाई में अपने जीवन को चलाना है, हमें उसकी अगुवाई में अपने जीवन को चलाते हुए परमेश्वर की महिमा को करना है। और Bible यहां पर क्या बताती है कि जब उसका आत्मा तुझ पर उतरेगा, जब तू ये चिन्ह देखेगा, तो तू उसी के अनुसार अपने जीवन को बिता, क्योंकि परमेश्वर तेरे साथ है। तू महसूस करके परमेश्वर तेरे साथ है। जिस तरीके से एक मां जब गर्भवती होती है, एक औरत जब गर्भवती होती है, जब वो महसूस करती है कि एक बच्चे का बीज उसके अंदर है, उसका जीवन बदल जाता है। वो उस बच्चे के अनुसार अपने जीवन को बिताती है। उसका उठना, बैठना, खाना, पीना, सोना, सब कुछ उसका बच्चे के अनुसार होता है। हालेलुया।
इसी तरीके से हमें भी अपने आत्मा के द्वारा, पवित्र आत्मा के द्वारा, परमेश्वर की आत्मा के द्वारा अपने जीवन को बिताना है। याद करिए बहन, जिस तरीके से मरियम ने अपने जीवन को बिताया। मरियम प्यार करती थी जोसेफ से और उसकी शादी होने वाली थी, उसकी मंगनी हो चुकी थी, लेकिन जैसे ही पवित्र आत्मा उस पर आच्छादित हुआ, जैसे ही पवित्र आत्मा उस पर आया और यीशु उसकी कोख में आया, उसका जीवन बदल गया, उसका जीवन बदल गया। उसने परिवर्तन को महसूस किया, उसने सामर्थ्य को महसूस किया, उसने शक्ति को महसूस किया, परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस किया। उसने रिश्तों की परवाह नहीं की, उसने समाज की परवाह नहीं की, उसने संसार की परवाह नहीं की, उसने परमेश्वर की आज्ञाओं पर चलते हुए, परमेश्वर की योजनाओं को अपने जीवन में पूर्ण होते हुए देखने के लिए उसने अपने आप को समर्पित कर दिया। क्योंकि यही सत्यता है, यही आत्मिक आराधना है, यही परमेश्वर चाहता है और यही आपकी आत्मा चाहती है और यही परमेश्वर की आत्मा चाहती है कि हम उसके अनुसार अपने जीवन को बिताएं। हम कोई भी बात ऐसा ना करें जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है, हम कोई भी काम ऐसा ना करें जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है। मरियम ने कोई ऐसा काम नहीं किया, उसने दुख उठाए, उसने दुख उठाए यीशु मसीह को पैदा करने के लिए उसने दुख उठाए। दोस्तों, मैं अभी कुछ समय पहले इजराइल गया था और मैं वो जगह देख कर आया हूं जहां पर जोसेफ और मरियम नील नदी के पास तीन महीने रुके थे, छुपते हुए, छुपते हुए, ताकि वो उस राजा से छुपे, हेरोद से छुपे, ताकि वो यीशु को बचा सके, ताकि परमेश्वर की योजना को पूर्ण कर सके। वो आत्मा के अनुसार चल रहे थे, वो शरीर के अनुसार नहीं चल रहे थे। हमें भी आत्मा के अनुसार चलना है। हमें ये सोचना है, हमें जानना है कि आत्मा के फल क्या हैं, कि आत्मा के फल हमारे जीवन में काम कर रहे हैं, क्या आत्मा के अनुसार हम चल रहे हैं, क्या जो चीज़ आत्मा चाहती है वो हम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। क्योंकि हम शरीर के अनुसार नहीं चल रहे हैं, हम आत्मा के अनुसार चल रहे हैं। इसीलिए इफिसियों चार का चार का उनतीस क्या कहता है कि कोई अश्लील बात तुम्हारे मुंह से ना निकले, परंतु केवल ऐसी बात निकले जो उस समय की आवश्यकता के अनुसार उन्नति के लिए उत्तम हो, जिससे कि सुनने वालों पर अनुग्रह हो। हालेलुया। हम अपने मुंह से कोई भी ऐसा शब्द ना निकालें जो कि गलत हो। हम मसीह हैं, हम मसीह हैं और हमारे अंदर मसीह दिखना चाहिए। हमारे बैठने में, हमारे उठने में, हमारे बात करने में, हमारे प्रचार करने में, हमारे चलने में मसीह दिखना चाहिए संसार को। इसीलिए जब हम बात करें तो परमेश्वर की उपस्थिति में बात करें। इसकी, इसी का तीसवां वचन क्या कहता है कि परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो, जिससे तुम पर छुटकारे के दिन के लिए छाप दी गई है। हालेलुया। इसलिए हमें ध्यान देना है कि उसकी आत्मा जो हमारे पास है, छुटकारे के लिए जो हम पर है, हालेलुया, जो चिन्ह हमारे अंदर है, वो आत्मा के लिए हम अपने, अपने जीवन को जिए।
उस आत्मा के लिए हम अपने आप को समर्पित करें, क्योंकि पवित्र आत्मा हमारे अंदर है, परमेश्वर की आत्मा हमारे अंदर है। इसलिए वो चिन्ह हम हमेशा याद रखें, उस चिन्ह को हम महसूस करें, महसूस करें। और कब महसूस करेंगे? जब हम प्रार्थना करेंगे। जब हम प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर के पास रहेंगे, परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस करेंगे, परमेश्वर के अनुसार अपने जीवन को चलाने के लिए हम उससे सहायता मांगेंगे कि परमेश्वर हमारी सहायता कर, ताकि हम तेरे ही योग्य बने रहे, ताकि हम तेरे ही अनुसार चले। परमेश्वर, आप विश्वास करिए, पवित्र आत्मा आपकी सहायता करेगा, पवित्र आत्मा आपसे बात करेगा, पवित्र आत्मा आपको बताएगा कि वो आपके साथ है। हालेलुया। इस, इस महान चिन्ह को अपने अंदर रखिए, क्योंकि ये महान कार्य है, ये बहुत बड़ा कार्य है कि उसने हमारी आत, अपनी आत्मा हमारे अंदर उड़ेली है ताकि हम सुख भोगें। आइए इस सुबह के दिन हम प्रार्थना करते हैं, धन्यवाद देते हैं। पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं। परमेश्वर, हम सब उसकी आत्मा के चलाए चले, ऐसी हम पर कृपा कर। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन।